मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आपका अपना चैनल केस एजुकेशन पॉइंट, मैं के शर्मा। तो आज लेके आए दोस्तों आपके लिए बहुत ही हर एक एग्जाम को दोस्तों तौर पर देखा जाए तो आपको दोस्तों लेकर आए हैं सामान्य विज्ञान के बारे में दोस्तों आज लेकर आए हैं science में chemistry लेके आए हैं, जो हर एक एग्जाम में दोस्तों आपको पूछा जाता है, या आप ले आप पॉलिटेक्निक की तैयारी कर रहे हैं या आईआईटी की तैयारी कर रहे हैं या आईटीआई की तैयारी कर रहे हैं, इसके लिए बहुत ज़्यादा ही प्रश्न महत्वपूर्ण हो जाता है दोस्तों। तो आज का टॉपिक लेके आए हैं टॉप फोर्टी वन क्वेश्चन दोस्तों, जो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलते हैं दोस्तों, देरी नहीं करते हैं, पहला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन आज का है कि निम्न में से कौन जो है ऑक्सीकरण नहीं है। तो यहाँ पर चार गो ऑक्सीकरण है दोस्तों, जो है दिया गया है कौन से जो है इसमें से जो है ऑक्सीकरण नहीं होगा। तो यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर ए जो है अवक्षेपण नहीं है, बाकी सारा जो है ऑक्सीकरण है। भोजन का पचना, श्वसन और दहन जो है ये तीनों जो है क्या हो जाएगा, तो ऑक्सीकरण हो जाएगा। फिर ना दो नंबर में नमक के घोल में सिल्वर नाइट्रेट का घोल डालने पर दही जैसे पदार्थ उत्पन्न होता है, यह कौन सी अभिक्रिया के द्वारा होता है? तो ऑप्शन नंबर बी यानी उदासीनीकरण के द्वारा जो दोस्तों आपको जो है सिल्वर नाइट्रेट और नमक को जो है दोनों को मिला दिया जाए तो दही जैसे पदार्थ बन जाते हैं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगर जो है मेरे वीडियो को अभी तक जो है लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और वीडियो को दोस्तों लास्ट में जो है देखने के बाद जो है शेयर करना न भूलें। अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना न भूलें। तो तीसरा नंबर देखेंगे, संरक्षण किस प्रकार की अभिक्रिया है। तो संरक्षण जो है वो है आपको जो है ऑप्शन नंबर सी उपचयन अभिक्रिया है। कौन अभिक्रिया है? तो उपचयन क्रिया है, एक संरक्षण उपचयन की अभिक्रिया है। तो चार नंबर में किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीकरण के अनुपात का बढ़ना क्या कहलाता है? दोस्तों जो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, ये रेलवे के दोस्तों सबसे ज़्यादा जो है रेलवे में क्वेश्चन पूछा जाता है science में। तो आज के मुख्य टॉपिक हम लेके आए हैं chemistry, जो आपकी जो है बहुत ज़्यादा वी है। तो किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन के अनुपात का बढ़ना क्या कहलाता है? तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि उपचयन अभिक्रिया कहलाता है। कौन क्रिया? तो उपचयन अभिक्रिया कहलाता है। फिर देखेंगे हम पाँच नंबर में निम्न में से कौन सी अभिक्रियाओं के युग में हमेशा साथ साथ होती है? तो ऑप्शन नंबर सी यानी उदासीनीकरण और विस्थापन की दोस्तों जो होता है अभिक्रिया होता है वो दोनों हमेशा साथ साथ ही रहता है। फिर छः नंबर में सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरो क्लोरिक जो है अम्ल की अभिक्रिया से सोडियम क्लोराइड और जल बनाते हैं, यह कौन सी अभिक्रिया के द्वारा होता है? तो होता है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी उदासीनीकरण द्वारा ये होता है। फिर सात नंबर में किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? तो किसी भी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को दोस्तों हम कहेंगे अभिकारक। ऑप्शन नंबर सी क्या कहला कहेगा? तो अभिकारक कहेंगे। अगर कोई जो है पदार्थ जो है अभिक्रिया करता है तो भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहलाते हैं? तो अभिक्रिया अभिकारक कहलाते हैं, कहते हैं। फिर आठ नंबर में श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो श्वसन दोस्तों जो है आपको जो है किस प्रकार की अभिक्रिया होगा? तो श्वसन दोस्तों आपको हो जाएगा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। कौन अभिक्रिया है? तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। तो कौन है दोस्तों? तो श्वसन जो है एक जो है अभिक्रिया है वह दोस्तों हो जाएगा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। फिर देखने नौ नंबर में प्रबल अम्ल और दुर्बल दोस्तों जो क्षारण से बने लवण का पीएच मान क्या होता है? तो हम कह सकते हैं दोस्तों कि जो है जो प्रबल अम्ल और दुर्बल अम्ल से बने लवण का पीएच मान जो होता है वो होगा दोस्तों सात से कम होगा। क्या होगा? प्रबल आपका याद रखना है दोस्तों, अगर जो आपको जो एग्जाम में इंटरफेस करना है, ऐसा ऐसा क्वेश्चन आपको जो है रेलवे में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। तो हम बोल रहे हैं आपको अगर रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा वी वी आई है कि प्रबल अम्ल और दुर्बल दुर्बल जो होता है क्षारक जो होता है बने लवण का जो है पीएच मान होता है वो होता है दोस्तों हमेशा सात से कम होता है। फिर देखना दस नंबर में क्षारक को जल में घोलने पर क्या मुक्त होता है, यानी कि हम कह सकते हैं क्या निकलता है? तो दोस्तों ओ एच निकलता है, आयन निकलता है। क्या निकलता है? तो ओ एच आयन निकलता है। फिर देखेंगे ग्यारह नंबर में दही में किस प्रकार का अम्ल पाया जाता है? तो दही में दोस्तों आपको जो है लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। एग्जाम में बार बार पूछे जाने वाला प्रश्न हम लेकर आए हैं जो बार बार रिपीट किया जाता है कि दही में किस प्रकार का अम्ल पाया जाता है, तो लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। फिर देखेंगे बारह नंबर में किसी अम्ल में मुख्य रूप से एक परमाणु अवश्य मौजूद रहता है जो धातु से अभिक्रिया कर एक गैस उत्पन्न करता है। तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि हाइड्रोजन ही एक ऐसा अम्ल है जो दोस्तों मुख्य रूप से एक जो है परमाणु जो है आवश्यक मौजूद रहता है जो धातु से अभिक्रिया करके एक गैस उत्पन्न करता है, तो वह हाइड्रोजन है। फिर चलेंगे हम तेरह नंबर में वे पदार्थ जिनके स्वाद खट्टा होते हैं और जो नीले लिटमस के घोल में लाल बनता है उसे हम क्या कहते हैं? तो ऑप्शन नंबर ए उसी को हम कहते हैं अम्ल और इंग्लिश में बोलते हैं एसिड। वे पदार्थ जो है जिनके जो स्वाद खट्टा हमेशा होता है दोस्तों, तो अम्ल के हमेशा जो है स्वाद जो है खट्टा होगा, जो नीले लिटमस के जो है घोल में लाल बनता है उसे हम क्या कहते हैं? तो अम्ल कहते हैं। फिर चौदह नंबर में जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाते हैं? तो जल में घुलनशील भस्म जो कहलाते हैं दोस्तों वो हमेशा क्षार कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? क्षार कहलाते हैं। फिर देखना पंद्रह नंबर में निम्न में से कौन प्रबल अम्लीय है? तो निम्न में से दोस्तों कौन सा जो है यहाँ पर चार को ऑप्शन दिया है, जो इनमें से कौन सा जो है प्रबल जो है अम्लीय है वो हमेशा उसका जो है पीएच मान जीरो होता है। निम्न प्रबल अम्लीय को पीएच मान दोस्तों हमेशा जीरो होता है।
फिर देखेंगे सोलह नंबर में लिटमस रंजक बैंगनी रंग का होता है जो निकलता है कहाँ से, तो वो निकलता है दोस्तों लाइकेन उस निकल से निकलता है। फिर सत्रह नंबर में सूक्ष्म बुझा हुआ चूना पर क्लोरीन गैस की क्रिया से कौन सा पदार्थ बनता है? सूक्ष्म दोस्तों जो होता है बुझा हुआ चूना होता है उसमें जो है क्लोरीन गैस निकलता है, वो कौन सा पदार्थ जो है उससे जो है बनता है, तो बनता है विरंजक चूर्ण बनता है। कौन सा बनता है? तो विरंजक चूर्ण बनता है। फिर देखेंगे अठारह नंबर में हल्दी लिटमस पत्र में पत्र आदि किस प्रकार का सूचक है? तो हल्दी लिटमस पत्र आदि किस प्रकार का सूचक है? तो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी प्राकृतिक प्रकार का सूचक है। उन्नीस नंबर में अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से कौन सा औषधि का उपयोग होता है? तो ऑप्शन नंबर हो जाए दोस्तों ए यानी कि एंटासिड के कारण दोस्तों जो है उप जो अपचय होता है, जिसके कारण दोस्तों यह औषधि है उसके कारण उपचार किया जाता है। फिर देखेंगे बीस नंबर में निम्न में से कौन जो है ऑक्सीकरण नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर जो है आपको अपक्षेपण जो है वो ऑक्सीकरण नहीं है, दहन ऑक्सीकरण है, भोजन का पचना ऑक्सीकरण है और श्वसन जो है आपको हो जाएगा क्या हो जाएगा? तो ऑक्सीकरण। बाकी अपक्षेपण जो है यहाँ पर जो है ऑक्सीकरण नहीं होगा। फिर देखेंगे इक्कीस नंबर में प्राकृतिक गैस का दहन किस प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया है? तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। क्या है? तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। तो दोस्तों आपसे हम एक बार और एक बार को रिपीट जो है रिक्वेस्ट करते हैं बार बार दोस्तों कि अब तक जो है वीडियो को जो है लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को दोस्तों लाइक कर दीजिए और वीडियो को दोस्तों नीचे जो है इसका जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है PDF इसका दे दिए हैं, वहाँ से आप जाकर PDF डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो और PDF दोस्तों कम से कम हम आपसे एक ही रिक्वेस्ट करते हैं कि कम से कम दस लोगों के साथ जो है शेयर जरूर करें, जो दोस्तों एग्जाम के लिए दोस्तों बहुत ज़्यादा वी है। फिर चलेंगे हम बाईस नंबर में, कॉपर चूर्ण को वायु में गर्म कर, गर्म करने पर उसके सतह पर कॉपर ऑक्साइड की एक परत जम जाती है, इस परत का रंग कैसा होता है? तो उस परत का रंग दोस्तों हमेशा काला हो जाएगा। फिर तेईस नंबर में साग सब्जी का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया के उदाहरण है? यानी साग सब्जी दोस्तों जो विघटित होकर जो है कंपोस्ट जो है खाद बनता है वो किस अभिक्रिया के कारण बनता है? तो उसमें क्षेपी अभिक्रिया के कारण बनता है। फिर देखना चौबीस नंबर में सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच मान लगभग कितना होता है? तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच मान लगभग दोस्तों हो जाएगा चौदह। फिर ना पच्चीस नंबर में किसी उदासीन विलयन का पीएच मान होता है तो कितना होता है? तो किसी उदासीन जो है विलयन का पीएच मान होता है वो हमेशा सात होता है दोस्तों, जो एग्जाम में बार बार रिपीट करता है, आप इसको जो है भी भी स्टार मार दीजिए, ठीक ना। तो जो है किसी उदासीन विलयन का जो है पीएच मान होता है वो हमेशा सात होता है।
फिर देखेंगे हम 26 नंबर में कि दांत का मसूरा किस पदार्थ का बना है जो काफ़ी कठोर होता है। हमारा जो है दोस्तों, जो हमारा जो दांत होता है उसमें जो मसूरा जो होता है वो कौन सा पदार्थ का बना होता है जो काफ़ी ही कठोर होता है, मजबूत होता है। तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि कैल्शियम फास्फेट के बना होता है, जो मसूरा बना होता है जो बहुत ही जो है मजबूत होता है। फिर सत्ताईस नंबर में कि इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है जिसको बोलते हैं दोस्तों एसिड। तो एसिड जो है इमली में पाया जाता है वो कौन सा एसिड पाया जाता है? ऑप्शन नंबर बी यानी कि हम कह सकते हैं टार्टेरिक अम्ल पाया जाता है। कौन सा? टार्टेरिक एसिड पाया जाता है। फिर अट्ठाईस नंबर में उपचयन अपचयन अभिक्रिया को क्या कहते हैं? तो उपचयन अपचयन अभिक्रिया को हम कहते हैं दोस्तों ऑप्शन नंबर बी रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। यानी कि आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि रेडॉक्स अभिक्रिया क्या कहलाता है, यानी किसको कहते हैं? तो उपचयन अपचयन अभिक्रिया को ही रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। फिर उनतीस नंबर में दानेदार जस्ता पर तनु सल्फेरिक अम्ल डालने पर कौन सा गैस उत्सर्जित होता है? तो दानेदार जस्ता जो होता है दोस्तों उसमें जो है तनु सल्फेरिक अम्ल जो है डालने पर वो कौन सा गैस बनता उत्सर्जित होता है? तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि जो है हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित होता है। फिर तीस नंबर में सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में पौधे सी ओ टू और जल से अपना भोजन जिसको बोलते हैं ग्लूकोज तैयार करते हैं, यह कौन सी अभिक्रिया है? तो ऑप्शन नंबर सी यानी प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया है। कौन की अभिक्रिया है? तो प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया है जो सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में पौधे जो है सी ओ टू और जल अपना भोजन तैयार करता है, जिसको बोलते हैं ग्लूकोज तैयार करता है। वो कौन सा अभिक्रिया द्वारा करता है? तो प्रकाश अभिक्रिया द्वारा जो है पौधा जो है अपना सी ओ टू और जल का निर्माण करता है। फिर इकतीस नंबर में जिंक तथा लेड कॉपर की अपेक्षा क्या होता है? तो जिंक जो होता है दोस्तों और लेड जो होता है, सीसा जो होता है वो कॉपर की अपेक्षा क्या होता है? तो कॉपर की दोस्तों अपेक्षा दोस्तों वो अधिक क्रियाशील होता है। जिंक और लेड कॉपर की अपेक्षा अधिक जो है क्रियाशील होता है। फिर देखना बत्तीस नंबर में अंगूर का किण्वन करना एक दोस्तों रासायनिक अभिक्रिया कहलाता है। यानी कि दोस्तों हम कह सकते हैं अंगूर का जो है जो कुछ बनाया जाता है यानी बियर शराब बनाता है उसको जो है किस अभिक्रिया के द्वारा बनाता है? तो रासायनिक परिवर्तन की अभिक्रिया के द्वारा बनाया जाता है। फिर तैंतीस नंबर में मैग्नीशियम के रिबन के दहन होने पर किस प्रकृति का लौह उत्सर्जित होता है? तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि हम श्वेत चमकदार करते हैं दोस्तों। किसको कौन सा अभिक्रिया उत्सर्जित होता है? तो श्वेत जो है चमकदार अभिक्रिया उत्सर्जित होता है। फिर चौंतीस नंबर में सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो सिरका में दोस्तों एसिटिक अम्ल पाया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सिरका दोस्तों जो शराब होता है उसमें जो है कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो एसिटिक एसिड पाया जाता है। फिर देखें हम पैंतीस नंबर में निम्न में से कौन सा जो है विजातीय यौगिक है? तो निम्न में से दोस्तों आपको जो है प्लास्टिक ऑफ पेरिस जो है आपको हो जाएगा विजातीय यौगिक है दोस्तों। तो आपसे हम बार बार एक ही रिक्वेस्ट करते हैं दोस्तों कि वीडियो को जो है लाइक करना ना भूलें दोस्तों, वीडियो को जो है लाइक कीजिए दोस्तों। हम आपके लिए इतना मेहनत करते हैं, मेरे लिए थोड़ा दोस्तों थोड़ा सा मेहनत कीजिए कि वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों, और वीडियो को जितना शेयर कीजिए इतना शेयर कीजिए दोस्तों कि वीडियो को दोस्तों जितना भी स्टूडेंट जो है एग्जाम की तैयारी करवा रहे हैं, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए दोस्तों ये छूट ना पाए। जो हर एक एग्जाम के लिए दोस्तों तौर पर देखा जाए तो वीडियो दोस्तों हम जो लेकर आए हैं वो टोटल एग्जाम को दोस्तों कोई भी एग्जाम ना हो दोस्तों जिसमें जो है chemistry science से क्वेश्चन नहीं आता है। तो दोस्तों आपका एक क्वेश्चन आपको दोस्तों आपको जो ज़िंदगी बदल सकता है, या तो आपको दोस्तों ज़िंदगी को जो है बना सकता है, या तो ज़िंदगी को खराब कर सकता है। इसलिए हम बोल रहे हैं बार बार दोस्तों कि वीडियो को जो है इतना शेयर कीजिए, और दोस्तों वीडियो को एक बार याद नहीं होता है दोबारा देखिए वीडियो, दोबारा देखिए वीडियो दोस्तों आपको जो है जरूर जो है जरूर जो है आपको याद हो जाएगा। बशर्ते दोस्तों वीडियो को जो है पूरा देखिएगा। फिर छत्तीस नंबर में नींबू के रस का पीएच मान लगभग कितना होता है? तो नींबू का रस के रस जो रस होता है उसका पीएच मान होता है टू पॉइंट टू होता है। कितना दोस्तों? तो टू पॉइंट जो है टू जो होता है नींबू का रस का पीएच मान होता है। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा भी है कि सैंतीस नंबर देखेंगे कि निम्न में से कौन सा जो है अधातु विद्युत का सुचालक है? तो ऑप्शन नंबर ए इसमें दोस्तों हो जाएगा विद्युत का सुचालक है ग्रेफाइट, बाकी कॉपर, सल्फर, हीरा दोस्तों ये विद्युत का सुचालक नहीं है दोस्तों, ये अधातु विद्युत का सुचालक है। फिर चलेंगे आगे जो है अड़तीस नंबर में मधुमक्खी के डंक मारने पर किस पदार्थ से उपचार करना लाभकारी है? दोस्तों अगर जो मधुमक्खी जो डंक मारता है तो उसमें दोस्तों कौन सा पदार्थ का जो है उपचार करने के लिए लाभदायक हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी बेकिंग सोडा जो है दोस्तों उस पर लगा दिया जाए तो वो दोस्तों मधुमक्खी के डंक मारने के दोस्तों जो होता है वो उसका खत्म कर देगा। तो आप देखेंगे उनचालीस नंबर में मुंह साफ करने के लिए दोस्तों किस प्रकार का मंजन का व्यवहार करना चाहिए जिससे कि दंत क्षय रोग रोग जा सके? यानी कि हम कह सकते हैं कि वैसे जो है मंजन का प्रयोग करिए जिसके द्वारा दंत क्षय का जो रोग जो होता है दोस्तों रोका जा सके। तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि दोस्तों क्षारीय दंत मंजन के द्वारा हम जो है मुँह को जो है साफ करेंगे तो दोस्तों आपको जो है दंत क्षय रोग खत्म हो जाएगा। फिर देखेंगे आज दोस्तों आगे जो है आज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा वीवीआई है दोस्तों। तब तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट करते दोस्तों कि वीडियो को लाइक करना ना भूलें दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए। तो निम्न में से किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है दोस्तों? एग्जाम में बहुत ज़्यादा वीवीआई दोस्तों, यहाँ पर जो है स्टार मार दीजिए दोस्तों, फूल पत्ती वाला जो क्वेश्चन है दोस्तों, यानी कि दोस्तों हम कह सकते हैं कि स्टार मार दीजिए। बार बार एग्जाम में पूछा जाने वाला है कि निम्न में से दोस्तों कौन सा जो है धातु जो है चाकू से काटा जाता है दोस्तों। बार बार एक ही रिक्वेस्ट करते हैं दोस्तों कि बहुत ज़्यादा वीवीआई है, इसमें से कौन सा जो है दोस्तों धातु है जिसको जो है आपको जो चाकू से काटा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि सोडियम को दोस्तों हम चाकू से काट सकते हैं, बाकी क्रोमियम को और सल्फर और मैग्नीशियम को चाकू से नहीं काट सकते दोस्तों। तो आपसे एक, एक ही रिक्वेस्ट करते हैं दोस्तों कि जो वीडियो को दोस्तों कम से कम और PDF को दोस्तों कम से कम दस लोगों के साथ, साथ जो है शेयर करना न भूलें दोस्तों। तो चलते हैं दोस्तों, हम जो अगले वीडियो में मिलेंगे दोस्तों, तब तक दोस्तों जय हिंद जय भारत।